आएए देखते हैं इंवेस्टर को किसमें ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब लोईस पॉइंट पे मार्केट थी तब 23 मार्थ 2020 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था और करन्ट प्राइस है और इंडेक्स है अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक, लंबी अउदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए दो, जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 3. जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 4. हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा शेर निफ्टी से बेटर है या नहीं यानि कि पहले 3 पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1.1.2014 को 1 लाग रुपे इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1.01.2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए 6 साल बाद 1.1.2.020 के दिन इस इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस investment की value हो गई और current Nifty 50 investment की value है Nifty में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point Nifty ने जीत लिया है second point Nifty ने जीता third point Nifty ने जीता तीनो points में Nifty जीत गया है overall Nifty जीता चार्ट में देखते है एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये share और Nifty का index जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया ये share ने कितने percentage का return दिया Thank you